लाल सिंग चड़ा में दिखेंगे शारुक खान आमिर खान ने किया कन्फरम सुपर स्टार आमिर खान ने हालगी में एक इंटर्व्यू के दौरान खुलासा किया कि फिल्म लाल सिंग चड़ा में शारुक खान भी नजर आने वारे हैं उन्होंने बताया कि फिल्म में उनका एक कैमियो रोल है हाला कि उन्होंने इस बात का खुलासा नहीं किया कि फिल्म में शारुक को फैंस किस रोल पे देखेंगे हाला कि ये पहली बार होगा जब शारुक और आमीर बड़े परदे पर एक साथ दिखेंगे आमीर ने कहा शारुक मेरे अच्छे दोस्त है जब मैंने उनसे कहा कि मुझे एक ऐसे इंसान की तलाश है जो भारत में अमेरिका के एल्विस की तरह हो भारत का सबसे बड़ा स्टार हो यही वज़ा है कि मैं आपके पास हूँ यही बात सुनकर उनने इस फिल्म के लिए तुरंध हां कर दिया आमीर खान ने हाल ही में बताया था कि इस फिल्म को बनाने में 14 साल लगे है इस बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा था हां इसमें काफी समय लगा कुल मिला कर 14 साल लगे फिल्म के लिए राइट्स हासल करने में ही लगबग 8 से 9 साल लग गए बता दे ये फिल्म टॉम हैंक्स की हॉलिवूड फिल्म पॉरेस्ट गंप का ओफिशिल हिंदी रिमेक है महिशारुख खान और आमिर खान को एक साथ देखने को लेकर सोशल मीरिय यूजर्स की अलग अलग टिपणी देखने को मिल रही है एक ट्विटर यूजर ने दावा किया और लिखा दुनिया की सबसे बेस्ट फिल्म है लाल सिंग चढधा एक और ट्विटर यूजर लिखते हैं पब्लिक को ओरिजिनल और रियालिटी बेस्ट कंटेंट चाहिए रिमेक नहीं बॉलिवूड हॉलिवूड की कॉपी करके उसने बहतर रिजल्ट नहीं दे सकता धीरच कुमार नाम की ट्विटर यूजर ने लिखा सरकार के सौफ टार्गेट फिल्मी सितारे हैं पर ये जान लीजे कि फिल्म इंडुस्ट्री से सिर्फ मुसल्मान का घर नहीं चलता है हिंदू भी यही से कमाते हैं अंधो का क्या है नफरत इसकदर घर कर गई है कि अपने अपनों को बरबात करने में लगे हुए है बंदी की समझ इन्हें है क्या विफसाय का चलना जरूरी है भरस सिंग नाम के ट्विटर यूजर ने लिखा हमें गर्व है ऐसे हिंदुस्तानी पर जिसने भारत का नाम रोशन किया हमें अपने देश में ऐसे खान की ही जरूरत है हमारे देश को अब्दुल कलाम, आमिर खान, सल्मान खान, शारुक, अब्दुल हमीत इतियादी जैसे लोग और चाहिए और ये तभी होगा जब उनकी मेहनत का कदर करेंगे इनके कारिये को मोटिवेशन बनाएंगे आपकी क्या राय है, इस खबर को देखने के बाद हमें कॉमेंट बॉक्स पक्ति राय जरूर दे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बाल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि बॉलिवूट गलियारों से जुड़ी हर जरूरी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुत सके